श्री नगर में डल जील का सुहाना नजारा डल जील के किनारे जूमे विदेशी महमान विदेशी महमानों को पसंद आ रही है घाटी यह तस्वीर है किसी के भी दिल को छू सकती है कश्मीर घाटी की यह तस्वीर है और श्री नगर के डल जील का यह नजारा हर खास और आम की पसंद बन जाता है शायद इसलिए ही कश्मीर को प्रत्वी का स्वरत कहा जाता है जो भी यहां आता है बस यहीं का हो जाना चाहता है ऐसा ही नजारा G20 की बैठक के दौरान देखने को मिल रहा है कश्मीर में G20 बैठक के दौरान विदेशी महमानों ने घाटी की खूपसूर्ती का लुथ भी उठाया G20 में शामिल होने आए महमानों का स्वागत भारती परंपरा और संस्क्रती के अनुसार किया गया है बैठक में शामिल होने के लिए 29 देशों से 61 प्रतिनिधी जम्मू कश्मीर पहुँचे है वहीं विदेशी महमान वक्त निकाल कर डल जील के किनारे पहुचे और शिकारे की सेर की साथ ही डल जील के नजारा देखकर सभी महमान जूम उठे I've heard so many good things about Jammu and Kashmir, how beautiful it is but now that I came here and get to experience myself, it's just stunningly beautiful so this opportunity to host third tourism working group meeting here in Jammu and Kashmir will be an opportunity to showcase the world, how beautiful it is and also how peaceful it is unlike some people's concerns I mean I came from Hawaii right before coming here I was posted to Honolulu Consulate which is another paradise but I must say the hospitality here is just absolutely non-comparable to any other Kashmir जाओ और शिकारा की सेर ना करो तो फिर वादियों की खुबसूरती अधूरी सी लगती है Shikara से Jammu Kashmir की जवजननत सी खुबसूरती दिख जाती है विदेशी महमान भी शिकारा की सेर करते देखे जा सकते हैं शिकारा नाओ की तरह है जिसे बहत खुबसूरत तरीके से सजाया गया है इसमें लाइट्स भी लगाई गई है जो रात के समय में और भी खुबसूरत नजर आ रही है प्रुबसूरती है in the Crafts Bazaar today. So I think Kashmir is poised for better days in the days to come. How much it will improve the overall Kashmir's future? The brainstorming that is happening with so many different countries coming in, representatives of people from various countries with their expertise and experiences will definitely contribute to the creation of a better product. So we will be hopeful for the coming days. Kashmir बहे बहुत कुछ बदला है. ये Kashmir बिलकुल नया सा है. शान, सुरक्षित और सुन्दर यही वज़े है कि विदेश राय महमान भी यहां की मन मुहकता का लुट्फ उठाते नजर आ रहे हैं. हलकी हलकी हवा आपको छू कर निकलती है. शिकारा धीरे-धीरे पानी को चीर कर आगे बढ़ता है. और शाम का सहर ऐसा लगता है मानो किसी खौबों की शहर में आ गए हो. इस खबर में भी इतना ही आप बने रहे है बन इंडिया के साथ.